नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विमल सर और आप देख रहे हैं CG JOB EDUCATION। साथियों, छत्तीसगढ़ shikshak bharti ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया से लेकर पूरे ज्वाइनिंग प्रक्रिया कैसे कैसे होती है, मैं विस्तार से बात करूंगा ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाए, आपको ये अनुमान लग जाए कि कितने दिन के समय में आपकी पद स्थापना काउंसलिंग के बाद हो सकती है। सब कुछ मैं बात करूंगा, विस्तार से जानकारी दूंगा। जो साथी नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए साथियों, आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है ऑनलाइन काउंसलिंग से लेकर ज्वाइनिंग तक की प्रक्रिया होती कैसे है, स्टेप बाय स्टेप समझिए। देखिए, सबसे पहले जब आप लिखित परीक्षा देते हैं, व्यापम का रिजल्ट आता है। व्यापम के रिजल्ट आने के बाद में सबसे पहली जो प्रक्रिया अपनाई जाती है विभाग द्वारा, वो प्रक्रिया होती है ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया। और ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया लग कम से कम सात से दस दिन के बीच होता है, जैसा कि अभी व्याख्याता में हुआ है। ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया में साथियों एक रैंक निर्धारित कर दिया जाता है कि इस रैंक से इस रैंक तक बुलाया जाएगा, जैसा कि अभी बुलाया गया है। ये ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया खत्म होने के कुछ दिनों के बाद में वेरिफिकेशन की जो प्रक्रिया है वे शुरू होती है। वेरिफिकेशन की प्रक्रिया में एक <coughs> वेरिफिकेशन के लिए एक जगह निर्धारित होती है जहां पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है, आपके अपने रिजल्ट्स की भी वहां पर चेक होती है। इस प्रक्रिया में संबंधित अधिकारी या कर्मचारी की ड्यूटी लगाई जाती है जो कि आपके रिजल्ट, आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करते हैं। ये प्रक्रिया कम से कम पाँच दिन का समय ले लेता है, जैसा कि अभी व्याख्याता की भर्ती में दिया गया है। ये होने के बाद में, अर्थात वेरिफिकेशन की प्रक्रिया समाप्त होने के कुछ दिनों के बाद में पात्र अपात्र सूची जारी की जाती है कि वेरिफिकेशन होने के बाद किसका रिजल्ट पात्रता की श्रेणी में आया और कौन से डॉक्यूमेंट की कमी से कौन अपात्र हो गया। ये पात्र अपात्र सूची आपकी जारी होगी। पात्र अपात्र सूची जारी होने के बाद में दावा आपत्ति का भी समय दिया जाता है। पात्र अपात्र की जैसे ही सूची आएगी, दावा करोगे, उसके बाद अंतिम चयन सूची सह ज्वाइनिंग निर्धारित की जाती है। अर्थात जब अंतिम चयन सूची जारी की जाएगी तो उसमें आपके समस्त जो है जानकारी रहेगी कि आपकी पद स्थापना कहां पर हुई है, कौन सी जगह पर हुई है, कब से कब तक आपको ज्वाइनिंग लेना है, और इसी के साथ ज्वाइनिंग लेटर भी आपके नाम से आपके पते पर डिस्पैच कर दिया जाता है। इस तरह से मैं पूरे प्रक्रिया के एक तय सीमा की बात करूं साथियों यहां पर, तो जैसा इस बार हो रहा है आप देख पा रहे हैं, ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया सात दिन तक चलता है, ठीक है। इसके बाद भी चार से पांच दिन सप्ताह भर आपको रुकना पड़ा है काउंसलिंग कंप्लीट होने के बाद भी, उसको हम बाद में ऐड करेंगे। वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पांच दिन तक चली।
पात्र पात्र सूची कम से कम दो चार दिन के बाद में ही जारी होगा, तो उसको डेट को यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ। अंतिम चयन सूची भी मान लीजिए यहाँ पर पाँच दिन में आ जाएगी। यहाँ पर पाँच दिन तो कम से कम यहाँ पर डिस्टेंस हुआ है, मतलब बीच में काउंसलिंग कंप्लीट होने के बाद बाद में जो पाँच दिन, उस पाँच दिन को भी आप यहाँ पर ऐड कर लीजिए। टोटल डे की मैं यहाँ बात करूँ तो देख सकते हैं, आप काउंट भी कर सकते हैं, ये पाँच, दस, पंद्रह, बीस और सात, सत्ताईस लगभग आपके एक काउंसलिंग होने में विभाग को जो तीस दिन का, पच्चीस से तीस दिन, ठीक है, पच्चीस से तीस दिन का समय जो है विभाग ले रहा है एक काउंसलिंग को कंप्लीट करने में। तो यदि मैं कहूं कि तीनों वर्ग की काउंसलिंग की डेट, तो जैसा कि मैंने कल के ही वीडियो में आप सभी को अवगत करा दिया था कि कम से कम आप सिर्फ तीन तीन लिस्ट की ही बात कर लीजिए तो तीनों मिला के यहाँ पर नौ लिस्ट हो जाता है और नौ लिस्ट की काउंसलिंग की प्रक्रिया आठ से नौ महीना भी जा सकता है। लेकिन यदि विभाग जल्दी भी करता है तो पंद्रह से बीस दिन का समय तो वो लेगा ही। तो मान के चलिए साथियों, चार से पाँच महीने के समय से पहले काउंसलिंग की प्रक्रिया और ज्वाइनिंग की पूरी जो प्रक्रिया है हो पाना बेहद मुश्किल है। तो ये तो क्रमवार है साथियों, जैसा कि आपके साथ होगा आप इन्हीं प्रक्रियाओं से गुजरोगे। सबसे पहले आपकी काउंसलिंग हो जाएगी, उसके बाद आपकी वेरिफिकेशन हो जाएगी, वेरिफिकेशन के बाद में एक लिस्ट जारी होगा, पात्र पात्र की सूची जिसे कहा जाता है। पात्र पात्र सूची के बाद फिर कुछ दिवस के बाद में अंतिम चयन सूची जारी होती है। इसी तरह की प्रक्रिया किसी भी नौकरी में अपनाई जाती है। I hope आपको ये चीजें समझ में आया होगा, स्टेप बाय स्टेप इंफॉर्मेशन समझ में आई होगी। इस वीडियो में इतना ही। जो साथी नए हैं भाई हमसे जुड़े रहें ताकि सभी प्रकार की जानकारी बिल्कुल सटीक तरीके से CG JOB EDUCATION के माध्यम से आप सभी साथियों तक साझा किया जा सके। इस वीडियो में इतना ही। जो साथी नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सभी प्रकार की अपडेट्स मिल सकें। जय हिंद, वंदे मातरम।